Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो BPSC शिक्षक भर्ती 2023 से रिलेटेड एक ऑफिशियल लेटर जो है वो जारी हुआ है। यहाँ पर मैं आपको ये दिखाने वाली हूँ। ये बीपीएससी में जो चयनित जो संभावित जो शिक्षक हैं उनसे रिलेटेड है, तो सारी चीज़ें आपको पता चलेगी। और ये इससे एक तरीके से ये पता भी चलता है कि बहुत जल्द आप सभी का Result जो है जारी होने वाला है, क्योंकि ये आज जो है इस पर मीटिंग होने वाली है, इसीलिए ये लेटर जारी हुआ है। सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगी साथ में, क्योंकि देखो जब तक Result नहीं आएगा तब तक नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो आपके सामने नहीं आएगा। तो अब Result की तैयारी चल रही है, चलो अच्छा है। और ये लेटर जैसे ही आया तो मैंने सोचा आप सभी को अपने चैनल के माध्यम से बता दूं, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग Result से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि Result कब तक आएगा। और ये जो नया नोटिस आई है शिक्षा विभाग के द्वारा, इसी में सारी चीज़ें क्लियर हैं। और बाकी देखो Result आने वाला है और आप जानते हैं कि बिहार में जो भी चीज़ें होंगी एकदम से क्विक होगा, आपके पास ज़्यादा समय नहीं होगा। Result के जस्ट बाद जो है डीवी हो जाएगी, उसके बाद से आपकी ट्रेनिंग होगी। तो अगर आप में से जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपको डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पर दिखाने वाली हूँ कि कौन-कौन से आपके पास डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें। साथ में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, सो that आपको ऐसी अपडेट मिलता रहे। तो सो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को चाक्षु प्रकाशन की BPSC शिक्षक भर्ती फेज टू के बुक्स के बारे में बताना चाहती हूँ। ये तीन, तीनों बुक बहुत अच्छी हैं। बीपीएससी का जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग इसको तैयार किया गया है। इन तीनों बुक के माध्यम से आपका एग्जाम बहुत अच्छा होगा। और एंड अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो प्लीज़ DESCRIPTION बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उसको चेकआउट जरूर करें। ये स्टडी गाइड है, अगर आप 9 से 10, 11 से 12 के लिए अप्लाई करेंगे तो आप ये बुक ले सकते हो। इसमें आपको क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे, साथ में स्टडी गाइड है, तो पूरा जो है एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग इन्होंने पूरी थ्योरी तैयार की है। और यहाँ पर आप जानते हैं कि आपको लैंग्वेज का सेक्शन, साथ में जीएस का सेक्शन भी आएगा, तो इसमें सॉल्व पेपर्स के साथ साथ एमसीक्यूज एंड थ्योरी मिलेंगे। एंड अगर, अगर आपका सब्जेक्ट रहा है Sanskrit तो आप ये बुक ले सकते हो। और मैंने बताया ही है कि पूरा बीपीएससी के पैटर्न के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। इस बुक का मैं आपको सैंपल पीडीएफ दिखाना चाहूंगी। देखिए बहुत अच्छे से स्टडी गाइड में आपको पूरा जो है थ्योरी वाइज मिलेगा। एंड इन्होंने हर बुक में जो है क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए हैं, जिसकी मदद से मान लीजिए आपने थ्योरी पढ़ा और फिर आप डायरेक्ट जो है क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको काफ़ी आसानी होगी। आप यहाँ पर देख सकते हो और इस बुक की मदद से आप जो है अच्छा स्कोर भी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो सबसे पहले ये नोटिस आई है शिक्षा विभाग के द्वारा, बिहार सरकार, और आज मीटिंग भी है, इसमें समीक्षा की बैठक, समीक्षा बैठक है। आप यहाँ पर देख सकते हो पत्रांक और ये विज्ञापन संख्या 23 18 14, ये आप खुद भी जाकर वेरीफाई कर सकते हो। बाकी इस पे पूरा मोहर सब कुछ है, ठीक है। आज फोर्टीन कल आया था आ, शाम तक, तो मैंने ये अभी जो है आज संडे है आप जानते हैं, और आज इस पे जो है सभी विषयों पर जो है समीक्षा बैठक होने वाली है। आप देख सकते हो स अपर सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना, सेवा में सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक, सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, शिक्षा विभाग बिहार। और दिनांक देखिए फोर्टीन है, फोर्टीन अक्टूबर है।
और ये किससे रिलेटेड ये लेटर जारी हुआ है तो वो देखिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि ये आपके जो है योगदान की तैयारी चल रही है। राज्य कर्मियों को अस्थायी कार्यकारी व्यवस्था के अंतर्गत प्रोन्नति देने, ये पूर्ण मतलब कि ये राज्य कर्म जो राज्य कार्यकारी हैं उनसे भी रिलेटेड है। साथ में यहाँ पर देखिए बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा संभावित जो बीपीएससी ने पेपर कराया था उसके द्वारा संभावित चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों की योगदान की तैयारी करने, तो इन दोनों से रिलेटेड है, ठीक है। तो बेसिकली हमारा सब मेन मकसद क्या है कि बीपीएससी का इसमें है या नहीं, क्योंकि अभी तक आप जानते हो कि बीपीएससी के Result के बारे में बस न्यूज़पेपर में निकल रहा था, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज इन सभी विषय पर जो है समीक्षा बैठक है। इसलिए जितने भी जो है अधिकारी थे सभी की छुट्टियां भी जो है रद्द कर दी गई, क्योंकि आज छुट्टी वाला दिन है और आज भी समीक्षा बैठक लिया जा रहा है अर्जेंट में, क्योंकि बहुत जल्द जो है Result दिया जाएगा। और आपको पता ही है कि बीस अक्टूबर से पहले ही आपका Result आएगा। आज आपका पंद्रह अक्टूबर है, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आज भी Result आएगा, आज तो इनकी खुद की समीक्षा बैठक है। और बीपीएससी की तरह जो भी ये, इसलिए इन्होंने संभावित लिखा है, क्योंकि जो भी संभावित जो टीचर्स बनेंगे उनके योगदान की तैयारी करानी है कि किस तरीके से आपका डीवी होगा, Result के बाद से ट्रेनिंग, स्कूल का आवंटन, जिलों का आवंटन, ये सभी चीज़ों पर लेकर आज जो है समीक्षा बैठक होने वाली है। और यहाँ पर आप देख सकते हो निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि राजकर्मियों को अस्थायी कार्यकारी व्यवस्था के अंतर्गत प्रोन्नति देने, बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी द्वारा चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों के योगदान की तैयारी करने और ये स्टेज थ्री जो रिपोर्ट एवं अन्य विषयों की समीक्षा के संबंध में कल दिनांक पंद्रह आज रविवार को अन्य दिनों की भांति कार्यालय खोलकर कार्य करना सुनिश्चित करें। तो आज की छुट्टियां भी खत्म कर दी गई हैं। साथ ही बारह बजे अपराह्न में अपर मुख्य सचिव महोदय द्वारा पीपीटी के माध्यम से स्टेज थ्री रिपोर्ट की समीक्षा की जाएगी। उक्त सभी विषयों की तैयारी करना सुनिश्चित करें। तो आप देख सकते हो कि इसमें आपका जो बीपीएससी के द्वारा जो एग्जाम हुआ है उसके भी बारे में जो है यहाँ पर समीक्षा बैठक होगी। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। तो Result की तैयारी ऐसा नहीं है कि Result नहीं आएगा, वैसे भी नौ से बारह के जो शिक्षक हैं आप जानते हैं कि इसमें बहुत से ऐसे स्कूल हैं जहाँ पे नौ से बारह के कुछ विषय के शिक्षक नहीं हैं। रही बात वन टू फाइव का, तो वन टू फाइव की भी तैयारी चल रही है और आप जानते हैं अगली सुनवाई हो रही है, उस दिन सब कुछ क्लियर हो जाएगा, उसके बाद से आपको वन टू फाइव का भी Result देखने को मिल जाएगा। जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं याद रखिएगा Result के जस्ट बाद डीवी होगा, आपको समय नहीं दिया जाएगा। तो BPSC TRE में सफल शिक्षकों को योगदान के समय ये जो एक लेटर वायरल हुआ था ना ऑफिस से ही, उसी में ये सारी चीज़ें निकली थी कि BPSC TRE परीक्षा का मूल एडमिट कार्ड ये आपके पास होना चाहिए। जितने भी आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसका प्रमाण पत्र का मूल, मतलब वही आपके पास सारी डिग्रियां होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि देखो यहाँ पर क्या है ना, डीवी हो रहा है तो आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में लगाया है। C TET, B TET, TET, S TET जो भी आपका है, आपका उसके पास ओरिजिनल प्रमाण पत्र होना चाहिए। BPSC TRE आवेदन के समय का थ्री पासपोर्ट साइज, आरक्षण दावा से संबंधित मूल प्रमाण पत्र, जन्मतिथि में छूट संबंधित दावा प्रमाण पत्र एंड उपयुक्त सभी प्रमाण पत्रों का स्व अभि मतलब सेल्फ अटेस्टेड छाया प्रति, इन सभी का।
ठीक है, समझ गए आप, क्योंकि अभी आपकी Result की तैयारी चल रही है और बहुत जल्द ही Result अनाउंस हो जाएगा। आज इसीलिए सारी छुट्टियां भी खत्म करके इन सभी पे जो है समीक्षा बैठक किया गया है। अब देखो, जब तक ये नई शिक्षक भर्ती का ये जो एग्जाम हुआ है उसका Result नहीं आएगा तब तक आपको कोई भी विज्ञापन देखने को नहीं मिलेगा। साथ में ये भी एक लेटर जारी हुआ है, आप ये देख सकते हो, ये बिहार गजट का, ये कल ही सब कुछ आया है, तो इसमें आपके लिए तो कुछ है नहीं, इसलिए मैं इसको नहीं दिखाऊंगी। और आप जानते हैं कि जब तक आपका इस चर, पहले चरण का Result नहीं आएगा तब तक ये जो मेरिट लिस्ट की तैयारी चल रही है उसके पहले आपको विज्ञापन भी देखने को नहीं मिलेगा। तो 20 अक्टूबर से पहले आप सभी का परिणाम आ जाएगा, क्योंकि वैसे भी इन्होंने बोला है कि हमको दिवाली से पहले कैसे भी करके जो है ये Result डीवी सब कुछ कंप्लीट कराना है। दिवाली वैसे भी आपका नवंबर में है, तो अक्टूबर में, और बीस को सुनवाई भी है, तो नौ से बारह का तो Result हमें आने में कोई दिक्कत नहीं है, वन टू फाइव का भी Result बहुत जल्द होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये कल भी मैंने आपको बताया था कि आपको six to eight, nine to ten, eleven ग्यारह से बारह की नई शिक्षक भर्ती कब देखने को मिलेगी। तो जब आपका Result आ जाएगा अक्टूबर में, विभागीय सूत्रों का कहना है कि दूसरे फेज में जो करीब सैंतीस हजार से अधिक पद उसमें जोड़ दिए जाएंगे। Result जारी होने के बाद जो भी सीटें बच जाएंगी उसको भी उसमें ऐड करेंगे। साथ में जो आपकी रिक्तियां हैं ना वो उनहत्तर हजार अभी प्रेजेंट में है, ठीक है, तो ये बढ़ जाएंगे, एक लाख से अधिक भी हो जाएगा। बताते हैं कि विभागीय सूत्र बताते हैं कि अधियाचना अगले हफ्ते तक बीपीएससी को भेज दिया जाएगा। ये Result आपका 20 अक्टूबर के पहले तक आ जाएगा, उसके बाद से इसी महीने के लास्ट तक जो है आपको नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, मैंने आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता दी हैं। साथ में अगर आप ये लेटर खुद भी देखना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पे भेज दूंगी। देखो ये फेक तो नहीं है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग बोलने लगेंगे कि फेक है। अगर फेक हो, फेक होता तो ये लेटर कल नहीं आता, और ये कल ही आ चुका है। क्यों? क्योंकि जस्ट आज संडे है, संडे को काम तभी होता है जब इनको कुछ अर्जेंट हो, और अर्जेंट में यही है कि देखो राजकर्मी हो, बिहार हो, चाहे स्टेज थ्री हो, इन सभी की रिपोर्ट जो है उस पर समीक्षा बैठक होने वाली है, क्योंकि आने वाला समय जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो आपका Result हो, चाहे आपका वो डीवी हो, चाहे स्कूल आवंटन या फिर जिला आवंटन, सभी चीज़ों से रिलेटेड है। तो जितने भी आपके नंबर बन रहे हैं, अगर आपका एक अच्छा खासा स्कोर है, पचास से ऊपर है, आप सेफ इस जोन में है कैटेगरी वाइज में, ठीक है। बाकी आप जानते हो जनरल का मैंने ऑलरेडी जो है पोल कराया था, तो उसमें कुछ लोगों के नंबर सत्तर आ रहे हैं, कुछ लोगों के पचहत्तर। अब तो पता नहीं कि, कौन कितना सच बोलता है, कौन कितना झूठ, क्योंकि यूट्यूब पे तो जस्ट अगर आप पोल भी कराओ तो कोई भी कोई भी बटन जो है दबा के चला जाता है। बट इसलिए मैंने बोला कि अगर आप साठ पैंसठ नंबर हो आपके, तो आप किसी से पूछिए मत कि आपका होगा या नहीं। तो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। Result की तैयारी चल रही है, बहुत जल्द आप सभी के सामने Result होगा और वो भी डेट खत्म हो जाएगा। रही बात नई शिक्षक भर्ती, उसका भी विज्ञापन आ जाएगा, परीक्षा भी हो जाएगा, तो इसलिए इंतजार मत कीजिए, पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.